आउजू बिल्लाहिमिन शयत्वान रवाजीन बिस्मिल्लाहित रुख्वान रहीन असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुसिंदवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूरंट सपोर्ट सर्विसिव यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो CS101, Introduction to Computing की हमारी जो Assignment No.1 आई हुई है उस हवाले से है दोस्तों चलिए हम सबसे पहले इस Assignment की Requirements को देख लेते हैं दोस्तों Requirements को देखे बगार जो है हम किसी भी Assignment को जो है वो solve नहीं कर सकते तो इसलिए मेरी हर वीडियो के अंदर जो है वो सबसे पहले मैं focus करता हूं Requirements के उपर और फिर मैं उसके solution की तरफ बढ़ता हूं और दोस्तों मैं आपको साथ ही ये पताता चलूं कि मेरी जितनी भी वीडियो होती है चाहे वो Assignment से related हों चाहे वो GDP से related हों चाहे वो कुछ से related हूं तो वो आपको फिरफ idea देने के लिए होती है मेरी कोई files नहीं होती आप लोग जो है मेरा मकसद आप लोगों को सिखाना है तो इसलिए मैं मगलब किसी को file नहीं देता तो आप लोग जो है वो सीखने की तरफ focus रखा करें बजाए इसके क्या आप मुझे comments में लिखें या मुझे message करें कि sir आप हमें files तो files में नहीं देता होता दोस्तों इसमें हमें दो question दिये गए है you are required to perform the following stated operation in binary number system हमें ने जो है दो number दिये गए है जिसमें हमारे पास एक 320 है और एक 112 है और minus के साथ मतलब यह negative value है और इनके साथ 10 लिख हुआ है it means कि these numbers are decimal number इसके हमने करना क्या है please first convert the stated decimal number into the binary number हमने पहले तो जो है इन decimal numbers को binary number के अंदर convert करना है perform the arithmetic operation on binary number अब इनके दिर्मियान में देखें आपको एक addition की symbol नवर आ रही है it means कि we are performing the arithmetic operation of addition on the converted binary number फिर हमने इनके उपर जो है यह operation addition का perform करना है then convert the answer of binary number into the decimal number system फिर हमने वापस पूफ को जो है decimal number के अंदर convert करना है you are bound to show each and every step involved in conversion arithmetic operation involved और हमने इस conversion के तो जितने भी steps आएंगे उनको जो है वो show भी करवाना है दोस्तो इसके बाद हमारा second question है second question में हमें एक boolean expression दिया गया है you are required to fill the stated table और साथ ही हमें एक table दिया गया है इसमें हमें symbols दी गई है different xor की है not की है or की है और end की है और expression जो है वो not a और उसका xor लेना है b के साथ और उसका फिर and लेना है d के साथ और फिर उसका और लेना है c के साथ a की value हमें 0 फिले के end पर 1 है और b की value 4 time 0 4 time 1 और फिर 0 है c की value 0011 0011 और 0 है और d की value 001 001 001 00 है और उसके बाद हमने ये जो table हमें दिया गया है इसको हमने fill out करना है दोस्तों ये हैं हमारी इस assignment की requirement तो बढ़ते हैं हम अपने solution की तरफ दोस्तों सक्रीन के उपर आपको वही दो number जो हैं लिखे हुए नजर आ रहे हैं जिसमें एक 320 है और दूसरा जो number है वो आपका minus 122 है पहले तो जह हम लोग इन numbers को जो है करेंगे binary number के अंदर दोस्तों binary number के अंदर convert करने के आपके पाफ different method है और मैंने जो method use किया है वो shortcut जो method है आप लोगों का उसको use किया है अब shortcut method के अंदर क्या होता है यहां पे आपको एक table number आ रहा है जिसमें 1 2 4 8 16 32 64 1 2 5 2 5 6 और पांचो बारा लिखा वो number आ रहा है यह दोस्तों आपकी वही टू रेव की पार 0 1 आ गया टू रेव की पार 1 तू आ गया टू रेव की पार 2 4 आ गया टू रेव की तू पार 3 8 आ गया और इसी तरह जब हम आगे चलते जाएंगे तो हमारे पास जो है वह 512 आ गया दोस्तों यह जो table आपको नफर आ रहा है with the help of this table जो है हम लोग इसको convert करेंगे दोस्तों इसी आपका जो subject CS101 है इसके within detail मेरे lectures available है मेरे दूसरे चैनल के उपर जिसका नाम 24R7 teachers online है उसका जो link है वो मैंने description में भी कर दिया है video के start में भी आपको नजर आया होगा तो आप उस चैनल पर जाएं और इस subject के जो मेरे lectures available है ना सिरस्फ वो सुनें बलके आप मेरे detail में समझाया हुआ है तो यहां पे देखें आपके पाद फीज फॉफ है अब सीन फुबीह को हम ने जो है बाइन बान अंबर के अन्सक्राइड करने अब यहां पर देखें सबसे पहले है वो कहांपे फॉल करता तो हम यहां पे 1 लगा आतेंगे इसके बाद है 128 तो हम क्या करेंगे 256 जमा 128 करेंगे और देखेंगे कि उसका जो जवाब है वो 320 आता है या नहीं आता है तो जब हम 256 को 128 में एड करेंगे तो यह आइधिंक के 394 बनता है तो हम 128 को भी इसके अंदर एड नहीं करेंगे तो इ अब पहले ही की तरह 256 के अंदर जो है वो 64 एड़ करेंगे और देखेंगे कि हमारा जवाब जो है वो 320 आता है या नहीं आता है तो जब हम 256 को 64 के साथ एड़ करेंगे तो हमारा जो जवाब है वो 320 आता है तो इसलिए हम 64 पे भी जो है 1 लगा देंगे उसके बाद 32 हमारे पास बच जाता है उसको भी हम 0 लिखेंगे, 16 को भी 0 लिखेंगे, 8 को भी 0 लिखेंगे, क्योंकि हमारा जो answer है 320 वो पूरा हो चुका है, 256 जमा 24, तो बाकी की जितनी भी आपको values निफर आ रही हैं, वो आप 0, 0, 0 और 0 लगा देंगे, तो ये आपका जो number ह है, ये आपका convert हो चुका है, 22 नमबर के अंदर, इसको check भी आप लोग कर सकते हैं, वो तरीके कार क्या है, आप start के बटन पर जाएंगे, run के उपर जाएंगे, और calculator open करेंगे, जब आप calculator open करेंगे, तो यहां पर आपको decimal number दिया गया है, यहां से आप 300, पहले मैं इसको वा binary number पर क्लिक किया, तो यहां पर देखें, हमारे पास binary, वो ही जो यहां पर आपको नजर आ रहे ही है, कि 101 और फिर आगे सारे 0, यह वो ही same उसके साथ मैच करता है, दोस्तों, इसके बाद हमारा जो अगला number है, वो है, minus 122, अब हम सबसे पहले, जो है, 122 को convert करेंगे, binary number के अंदर और फिर मैं आपको negative value को कैसे deal करते हैं, वो आपको सिकाता हूँ, अब देखें, आपके पास पहले 512 है, यह नहीं आएगा, तो इसलिए 0 है, 256 है, यह भी नहीं आएगा, तो यह भी 0 है, 118 है, यह भी नहीं आएगा, तो यह भी हमारा 0 है, इसी तरह, आपका अगला जो है, वो 64 है, तो 64 जो है, वो आएगा, तो हम यहाँ पे 1 लगा देंगे, अब 64 के साथ जो है, अगला जो नंबर है, वो आपका 32 है, जब हम 64 के साथ 32 एड करते हैं, तो वो 96 बनता है, तो इसका मतलब यह है, कि 32 भी हमारे इसके अंदर आएगा, तो इसको हमने 1 लिखा, आप 906 के साथ जब हम 16 को add करते हैं तो जवाब देखें वो अगर 122 से कम है तो आप यहाँ पर 1 लगाएंगे अगर 122 से ज्यादा है तो 0 लगाएंगे तो यहाँ पे जो है हमने 1 लगाया इसका मतलब यह है कि हमारा जो ज़ाब है उसमें जो है वो 122 से कम है इसके बाद आप पास आठा आ जाता है वो भी वन आ गया फोर आ गया वो 0 आ गया और यह वह 1 आ गया और इस तरीके से जब हम इनको अड करते हैं मतलब 64, 32, 16 को, 8 को और 2 को तो हमारे पास जवाब है वो 122 जो है वो आ जाता है क्योंकि 64 और 32 जो है वो आपके पास 96 बन जाते हैं और 96 और 16 को जब हम add करते हैं यहां पे calculator के उपर ही हम add कर लेते हैं कि यहां पे 64 जमा 32 96 और इसके साथ add कर लेते हैं 16 112 हो गए 8 हमने add किये 120 हो गए और 2 को add किया तो 122 और यही हमें result 122 चाहिए तो दोस्तों यह एक shortcut method है किसी भी decimal number को जो है binary के अंदर convert करने के लिए अब यहां पर देखें यह हमारे पास एक stream आ गई यह 320 के लिए यह 0 extra थी वो हमने जो है इससे निकाल दी तो हमारे पास 320 का binary 101 और सारे बाकी 0 आ गए इसी तरह अगली जो है वो हमारे पास जो है यहां 1 से start हो रही है तो हमने यहां पर 111 four time और फिर 01 और फिर 0 और इसके साथ negative sign आ गया अब दोस्तों जब भी किसी 92 नंबर के साथ negative sign होता है तो हम सबसे पहले कोई भी arithmetic operation करने से पहले उसको convert करते हैं into the positive value positive value में convert करने का तरीका कार क्या है वो है आपका tools compliment अब tools compliment के उपर मेरे detail के अंदर lecture available है 24 hour 7 teachers online के उपर तो आप वहां से वो lectures भी सुन सकते हैं तो उसका तरीके कार क्या है उसका तरीके one आएगा तो उसके बाद बाकि जितनी की भी आपकी values होंगी या जितनी भी bits होंगी उनको हम convert कर देंगे उनके subsequent bit के अंदर मतलब उनकी उलट तो अब यहां पर देखें आपको जो उपर वाली value है वह तो पौविटिव है उसको तो one आ जाता है तो पहला one आ गया तो हम बाकी की सारी value को उलट कर देंगे यहां पर देखें आपके पाफ zero है तो यहां पर हमने जो है one कर दिया और फिर आपके पाफ four time जो है वह one है तो हमने बाकी सारे जो है वह zero लगा दिये हैं दोस्तों इसको करने के बात हम क्या करेंगे इसको convert कर लिया अब हम addition का perform करेंगे अब addition में क्या होताँ और तो यहां तो यह फिर आम पाफ लाफ्ट पर आप you're like one का one आगया अब दौस्तों हम इस number को जो है convert करेंगे into the decimal number अब इसको convert करने के लिए हम लोग ये number जो है अपने इसी shortcut method वाले table के अंदर जो है वो put कर लेते हैं यहाँ पर वही जो है मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर 11100111 यह वही है number जो हमने addition से calculate किया है अब हम क्या करेंगे 256 जमा 1224 जमा आपका 4 और जमा 2 यह जब हमने सारा total किया तो हमारे पास 454 आ गया इसको मैं आपको calculate करके भी दिखा देता हूँ यहाँ पर देखें हमने जो है सबसे पहले 256 प्लस आपका 128 प्लस 64 इसके बाद फिर आप प्लस करेंगे 4 और फिर आप प्लस करेंगे 2 तो यह आपके पास जवाब जो है 454 आ गया अब यह जवाब आपका ठीक है या नहीं इसको भी हम verify कर सकते हैं मैं इसको दुबारा 0 पे ले जाता हूँ और इसके अंदर जो है हमारे पास जो 2 binary number हैं यह वाले जो हमने convert किये हैं 1320 को और दूसरा minus 122 से जो हमने positive value generate किया इन दोनों को मैं add करता हूँ और उसको फिर वापस decimal में convert करता हूँ और उसका जवाब अगर 454 आता है तो इसका मतलब यह है कि हमने ठीक calculation की है तो हम इस calculator को binary calculator कर लेते हैं इसमें देखें 1 0 फिर 1 है और फिर आपके पास zeros हैं 6 times तो हमने 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसको हम जमा करेंगे इस binary number के साथ तो यहाँ पर आपके पास one और फिर आपका four time zero है एक, दो, तीन, चार, four time zero के बाद आपका two time जो है वो one है और फिर zero है इसको जब हमने add किया तो आपके पास जवाब देखें वही आ गया जो यहाँ पर आया हुआ है कि three time one और फिर आपका three time zero और फिर two time one और फिर one time जो है zero आ गया अब जब मैं decimal number के उपर click करता हूँ तो आपका जवाब जो है वो four five four आ गया इसका मतलब यह है कि हमारी यह जो conversion है from decimal to binary number and then convert into the again decimal number यह हमारी calculation बिल्कुल ठीक है दोस्तों यह थी हमारी CS101 की जो हमारी assignment number one है उसका जो question number one है उसका solution अब हम बढ़ते हैं अपने question number two के उपर question number two को solve करने से पहले दोस्तों यह एक table है जो आप लोगों के साथ share करना बहुत ज़रूरी था ताक कि हम सबसे पहले जो है वो boolean operations को समझ सकें और जो हमारे पास boolean operator हैं उनको समझ सकें दोस्तों मैं आपको फिर बताता चलूं कि आप 24 hour seven teachers online पे जाईए वहां पे मेरे detail के अंदर जो है CS101 के lectures available हैं आप उनसे भी फाइदा उठाएं और उसका जो URL है इस video के description में मैंने add कर दिया है तो आप असानी के साथ जो है वहां पे जाके और यह lecture सुन सकते हैं इसमें दोस्तों हमारे पर चार operator है एक not का है उसकी final है और एक्स और का है और उसकी final है अब जब हम not करते हैं तो इसमें हम value को उलट कर देते हैं अगर true है तो उसको false कर देते हैं अगर on है तो उसको हम off कर देते हैं इसी तरह हमारा तो दूसरा operation है वो end का है इसमें हम देखते हैं अगर दोनों value true है तो इसको हम true करते हैं या on करते हैं अगर एक true है तब भी हम इसको false करते हैं मतलब हमें दोनों value true चाहिए इसके बाद औ और operator है, और operator क्या करते हैं, यह and operator का तकरीबन almost उलट है, इसमें हम देखते हैं, अगर एक value true है, तो उसको हम true या on कर देते हैं, अगर दोनों value true है, तो तब हम उसको true ही लिखेंगे, लेकिन and operator के अंदर जो है, अगर दोनों value true है, तो हम उसको false लिखते हैं, इसके बाद xor है XOR के अंदर हम क्या करते हैं इसमें हम देखते हैं अगर एक value true है तो हम उसको true करते हैं या on करते हैं अगर दोनों value true है तब भी false होगा दोस्तों ये हैं हमारे चार bullion operator दोस्तों मैं फिर आपको बताता चलूँ के हमारा एक channel है key to success उसके उपर आपको mid term के हवाले से आपके जो grand quiz आने हैं उस हवाले से भी वहाँ पे material में upload इंशाला 20 जून तक कर दोंगा तो आप key to success के उपर जाईए और वहाँ से आप बहुत कम वक्त के अंदर एक अच्छी तैयरी कर सकते हैं क्यूंकि वहाँ पे ना सिर्फ मैंने MCQs को solve किया है बलके तरिके कार भी बताया है कि आपके paper में कोई भी MCQs आजाए तो आपने उसको कैसे solve करना है तो उसका भी URL जो है वो आपको description में मैंने दे दिया है तो आप उस channel पर जाईए key to success के उपर और वहाँ पे आप इम्तिहान की तयारी कर सकते हैं बढ़ते हैं जी हम अपने solution की तरफ question number two के ये table आप लोग अच्छे से वहन नशीन कर लें क्यूंकि आगे इसी table को ही हम मदे नज़र रहके जो है वो आगे काम करने वाले हैं अब screen के उपर जो है आपको एक boolean expression नज़र आ रही है जिसमें not और x or है और फिर end है और फिर आपका or है ये है और a की value हमें दी गई है 0, 0, 0, 0, 0, 0 और last पे 1 दिया गया और b की value 4, 0, 4, 1 और c की value 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1 और फिर 0 दिया गया है इपी तरह आपको जो d की value दी गया वो 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 और 0 दिया गया है अब हमने सब से पहले a का जो है वो x or जो है वो point करना है और उसमें हम क्या करते थे अगर हमें एक साइट पर true value है तो हम उसको true करते थे और अगर दोनों value true आ गई हैं तो फिर हम उनको false लिखते थे तो हम अगली स्क्रीन के उपर आपको ये perform हुआ वह नजर आ रहा है इसमें हमने A का XOR लेना है B के साथ तो यहां पर देखें वीडो और वीडो है तो हमने वीडो लिखा वीडो और वीडो है तो वीडो लिखा यहां पर false और false है तो हमने इसको false लिखा अगली row के अंदर भी वीडो लिखा अगली row के अंदर देखें आपको यहां पर जो है वो one मिल गया अब X4 के अंदर हम लोग क्या करते हैं हमें एक फाइल पर जो है वो 1 चाही होता है अब यहां पर देखें इस अदर 1 है तो हमने 1 लिखा ट्रू लिखा यहां पर 0 और 1 है तो फिर भी हमने ट्रू लिखा यहां पर 0 और 1 है फिर भी हमने ट्रू लिखा 0 और 1 है true लिखा और 1 0 है true लिखा अगर हमारे A का भी true होता और B का भी true होता तो हम उसको false लिखते अब दोस्तों ये हमारी पहला जो column है वो fill हो गया इसके बाद बारी आती है दूसरे column की दूसरे column में हमें कहा गया है कि आपने ये जो A, X और B find किया है उसका not लेना है तो not लेने के लिए हमने पढ़ा था कि not में हम किसी भी value को उलट लिखते हैं तो अब देखें A, X और B की value इस column के अंदर है तो हमने इस column से not लेना है तो उलट लिखते है true है तो false और false है तो true वीडो है तो one और one है तो वीडो तो हमारा पहले row के अंदर जो है वीडो है तो one हो गया वीडो है वीडो है वीडो है वीडो हो गया वीडो है वीडो हो गया इसका आपने end लेना है D के साथ तो अगली slide के उपर आपको वही नजर आ रहा है कि यह जो हमने X और B का not लिया है इसको हम D के साथ जो है वो compare करेंगे और end लेंगे end के अंदर हम लोग क्या करते हैं दोफतो end के अंदर हम लोग ये करते हैं कि अगर हमें एक fight पे जो है वो true value है तो हम उफको जो है वीरो लेंगे और अगर दोनों true हैं तो फिर हम जो है उफको true लेंगे तो अब पहली रोग के अंदर देखें वीरो और one है तो वीरो आ गया आगे हमारे पाफ one और one है तो ये हमारे पास दोनों values जो है true आ गई है तो if लिए हम इसको true ले रही है आगे जो है आपका video और one है तो video आ गया one और one है तो two आ गया मतलब one आ गया video और video है तो video आ गया one और video है video आ गया video और video है video आ गया one और video है तो आपका video आ गया video और video है तो video आ गया आखिर के अंदर हमने एक और बुलियन अक्सप्रेशन दी गई है जो कि है EX और B उसका हमने NOT लेना है उसको AND लेना है D के साथ और आखिर पे जो है और लेना है F के साथ अगली स्क्रीन के उबर आपको नजर आ रहा है वो वाले column मैंने red कर दिये हैं जिनको हमने compare करना है अब और के अंदर हम लोग क्या करते हैं और के अंदर हमें एक file पे जो है वो one चाही होता है अगर दोनों values हमारे true आ जाती हैं तो फिर भी हम मुझे true लिखते हैं अब पहली row के अंदर देखें यहां पे वीडो और वीडो है तो आपका वीडो आ गया वीडो और one है देखें one true आ गया तो हमने true लिख दिया आगे one और वीडो है तो हमने true लिख दिया आगे one और one है देखें अब यहां पे दोनों value true आ गये अब और के अंदर हम यही करते हैं कि अगर दोनों value true आजाएं तो तब भी हम उसे true ही लिखते हैं आगे 0 और 0 है, 0 आगया, 0 और 0 है, 0 आगया, आगे 1 और 0 है, 1 आगया, 1 और 0 है, 1 आगया और आखिर के अंदर आपका 0 और 0 है तो वो हमारा 0 आगया, तो दोस्तो इस तरीके से जो है आप अपना ये टेबल फिल आउट कर सकते हो दोस्तो ये थी हमारी assignment CS101 की मुझे उमीद है आप लोगों को उससे idea मिल गया होगा कि आपने अपनी assignment कैसे solve करनी है दोस्तो आखिर मैं फिर आप लोगों को कहूंगा कि आप 24R7 teachers online पर जाहिए वहाँ पर जो मेरे lectures available हैं आप उनसे भी फायदा उठाएं उसमें CS101 के भी हैं दोस्तो और आप लोग key to success के उपर जाएं वहाँ से आप इम्तिहान की या grand quizzes की जो है वो अच्छे से तयारी कर सकते हैं लेकिन अभी जो है वहाँ पर final term के हवाले से material update है और mid term का मैं इंशाला बहुत जल्द update कर दूँगा तो आप इन दोनों चैनल्स को जरूर subscribe करें ताक के आप लोग अच्छे से सीख सकें और पढ़ सकें दोस्तो मौफिन भाई को दौव में याद रखें और मुझे जाफ़त दें अल्ला हाफिव